हमारे shabarmantra चैनल की घंटी को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।
जय महाकाल दोस्तों, आपको हम आज बताने वाले हैं अपने shabarmantra में कुछ हमारे जो दोस्त हैं उन्होंने पूछा है कि साधना कैसे की जाए, जो 21 दिन की या 11 दिन की या 41 दिन की साधना होती है, उसके साधना करने के बाद मदिरा का सेवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और एक हमारे जो दोस्त हैं उन्होंने एक पूछा है सवाल कि कुल देवी जो होती हैं फूलमती, उनके बारे में। तो आज हम आप दोनों के लिए यह बेहतरीन वीडियो लेके आए हैं। हम बताना चाहेंगे जो हमारे चैनल पे नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दें। हम आपको बताना चाहेंगे कि जैसे कुल देवी होती हैं, जो फूलमती जो कुल देवी होती हैं वह एक जो है अष्टभुजी देवी होती हैं, वह बहुत ही डेंजर होती हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे वह देवी बहुत ही डेंजर होती हैं और बहुत ही पावरफुल होती हैं, पहला नंबर। दूसरा नंबर आपको हम बताना चाहेंगे इनकी साधना कैसे की जाए और इनको सिद्धि कैसे की जाए। यह जो देवी होती हैं फूलमती, जो फूलमती एक भवानी देवी हैं, इनको आप जो है इनको अगर आप इनका जो है पूजा करते हैं तो समझ लीजिए पल भर में 1.25 कोस की दूरी की जो है खबर यह बता सकती हैं, पल भर में। यह बहुत तीव्र जो है देवी हैं, इनको कोई काबू में नहीं कर सकता है, जल्दी कोई भी काबू में नहीं कर सकता है। कितना भी बड़ा तांत्रिक क्यों ना हो, अगर यह सिद्ध हो गई तो इनको काबू में करने के लिए जो है बड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। तो आज हम आपको बताएंगे, अगर आपके ख़ानदान में, आपके जो है कुल में अगर फूलमती देवी जो होती हैं, फूलमती जो भवानी होती हैं, अक्सर इनको जो है ओबा के नाम से भी जाना जाता है। ओबा जो हमारे गोरखपुर साइड में आप जाएंगे, इसी देवी का नाम जो है ओबा के नाम से जाना जाता है। तो यह देवी बहुत तीव्र होती हैं, अलग अलग जो है क्षेत्र में अलग अलग नाम से जानी जाती हैं। कोई कोई जादूगरनी के नाम से भी जाना, मतलब इनको कहता है, कोई जादूगरनी कहता है, कोई जो है ओबा कहता है, कोई फूलमती भवानी कहता है और कोई अष्टभुजी देवी कहता है। तो यह देवी जो है अनेक नाम से जो है विख्यात हैं। अब हम आपको बताना चाहेंगे इनकी साधना कैसे की जाए और इनकी सिद्धि कैसे की जाए। अगर आपके जो है कुल की देवी अगर हैं, यह फूलमती भवानी देवी अगर कुल की हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि अगर जैसे आपको पहले यह पता करना होगा कि आपके घर में या आपके जो है और भी मतलब जो कुटुंब है, ख़ानदान है, उसमें कोई और भी मैटर तो नहीं है। पहले यह आपको जानना अति ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसमें और भी मैटर कोई रहता है, जैसे कोई भी ख़ानदानी भूत प्रेत रहते हैं या तो इसमें दिक्कतें होती हैं, फिर इनकी साधना आपको नहीं करनी चाहिए। अगर आपका घर पवित्र है तभी आप इनकी साधना करके आपको सफलता हासिल हो सकती है, लेकिन जब सफलता आपके हाथ में आ जाती है तब आप कुछ भी कर सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे, अब अगर आपको इनको प्रसन्न करना है, माता फूलमती भवानी को आपको प्रसन्न करना है, ओबा को आपको प्रसन्न करना है, तो आपको एक अड़हुल का फूल लेना है। अड़हुल के फूल में जो है एक लोटा जो है जल लेना है और उसमें अड़हुल का फूल डाल के और उसके बाद जो है आपको माता के नाम पे जो है, अगर आपको पता है कि आपकी कुल की देवी जो है फूलमती भवानी है, तो रोज़ सुबह नहा धो के अच्छी तरह से पवित्र होकर आपको एक लोटा जल लेकर उसमें एक अड़हुल का फूल नहा के माता के नाम पे आपको देना है। किसी नीम के जो है पेड़ में आपको जल देना है कि माता आपको मैं यही दे रहा हूँ, मैं आपका दास हूँ, आपका बालक हूँ, आप हम पर कृपा करें। आप यह प्रक्रिया लगभग 3 महीने अगर कंटिन्यू करते रहेंगे तो निश्चय ही आपकी सिद्धि हो जाती है और आप माता की कृपा प्राप्त करने लगते हैं। ऐसे तो आप जो है 20 दिन जाते जाते आपके मतलब ऊपर माँ की कृपा होने लगती है, लेकिन अगर आप जो है कंटिन्यू 3 महीने 6 महीने तक आप ऐसे ही कंटिन्यू करते रहेंगे तो मतलब माँ के दर्शन आपको मिल जाते हैं। यह जो है माता की कृपा आप पर बनती है। और आपको बता दें कि और इनका जो है शुक्रवार को और सोमवार को जो है अग्यारी करना पड़ता है, माता के नाम पे अग्यारी करना पड़ता है। अग्यारी कैसे करना पड़ता है, जैसे गाय के कंडे पे जो है जौ काला तिल और घी, जौ काला तिल और घी और जो धूप बत्ती जो आता है उसको सब एक में मिक्स करके और माता के नाम पे जो है अग्नि पे जो है रख के अग्यारी करना पड़ता है। तो आपको यह प्रक्रिया जो है कम से कम 100 महीने तक आप करेंगे तो माता की जो है सिद्धि आपको मिलने लगती है। हम आपको यह बता दिए हैं। और एक लोग ने हमसे पूछा है किसी ने कि जो सिद्धि होती है 21, 11 या 41 दिन की जब सिद्धि होती है तो उसमें क्या मदिरा का सेवन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो हम आपको बताना चाहेंगे वह आपकी सिद्धि के ऊपर है। आप सिद्धि कैसी की है, आपने तामसी सिद्धि की है या सात्विक सिद्धि की है, आप जिस हिसाब से आप सिद्धि करेंगे उसी हिसाब से आपको सेवन करना पड़ता है। अब आपकी सिद्धि के ऊपर डिपेंड होता है कि आप कैसी सिद्धि कर रहे हैं या कैसी सिद्धि की हुई है, तभी आप उसका सेवन कर सकते हैं। और उसका कब कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं। कॉल नहीं करना है, आप हमारे व्हाट्सएप पे जो है पूछ सकते हैं, हम आपको व्हाट्सएप पे जवाब दे देंगे। बाकी आगे जो भी जानकारी आपको चाहिए। तो हमारे shabarmantra में आपको बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जो है अपना प्यार दें। जय महाकाल, जय माता दी, भगवान भोलेनाथ आपका कल्याण करें। नमस्कार।